हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम श्रवण है और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel smart city guide में। आज की इस वीडियो में बात करेंगे हमारे देश और बिहार राज्य में बनी एक अनूठी परियोजना के बारे में। और यह परियोजना है बिहार राज्य के नालंदा जिले के राजगीर में बना Rajgir Glass Bridge के बारे में, अर्थात शीशे का पुल। और यह ग्लास ब्रिज हमारे देश में बना दूसरा ग्लास ब्रिज है। पहले ग्लास ब्रिज का निर्माण सिक्किम में किया गया है। तो आपसे निवेदन है कि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। जैसा कि आपको पता है कि राजगीर बिहार का प्रमुख पर्यटन स्थल है और यह पांच पहाड़ियों से घिरा हुआ है, जहां कई ऐतिहासिक धरोहरों के साथ हिंदू और बौद्ध धर्म से जुड़ी कई इमारतें, कलाकृतियां, स्मारक और अभिलेख मौजूद हैं एवं पहाड़ी क्षेत्र होने के कारण मनमोहक दृश्य और प्राकृतिक सौंदर्य असीम मात्रा में उपलब्ध है। और इसकी सौंदर्यता को और निखारने के लिए एवं पर्यटन के क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए राजगीर में नए ग्लास ब्रिज का निर्माण किया गया है। इस ब्रिज का निर्माण राजगीर के zoo safari पार्क में किया गया है। इस ग्लास ब्रिज का निर्माण चीन में बने ग्लास ब्रिज के प्रारूप पर किया गया है। इस ग्लास ब्रिज पर एक साथ 25 लोग चल सकते हैं। यह ग्लास स्काईवॉक ब्रिज और राजगीर में वेणुवन के अंतर्गत बनने वाले zoo safari और नेचर सफारी पार्क मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का ड्रीम प्रोजेक्ट है। zoo safari पार्क की आधारशिला 17 जनवरी 2017 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा रखी गई थी। यह पार्क 191 हेक्टेयर्स लैंड एरिया में फैला हुआ है और इस पार्क का निर्माण 60 करोड़ में किया जा रहा है। और Rajgir Glass Bridge इसी पार्क का हिस्सा है। Rajgir Glass Bridge और राजगीर zoo safari पार्क को 2021 में आम नागरिकों के लिए खोल दिया जाएगा। और जैसा कि आपको पता है कि वर्तमान में राजगीर में एक ropeway का निर्माण कार्य भी चल रहा है और एक ropeway पहले से मौजूद है। अतः यह सभी परियोजनाएं पर्यटन के क्षेत्र को बढ़ाने में सहायक सिद्ध होंगे। Rajgir Glass Bridge की लंबाई लगभग 30 से 40 मीटर के बीच है। एग्जैक्ट लंबाई का आंकड़ा अभी सामने नहीं आया है। जब भी ये सूचना आएगी आपको फर्स्ट कमेंट में इसकी फाइनल लेंथ मिल जाएगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूले और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।